सिटी सेंटर में और राजस्थान की सिटी सीकर से एक बड़ी खबर आ रही है जो हम आपको बताने वाले हैं सीकर से बड़ी ख़बर ये है कि एक परक्षारती ने दूसरे परक्षारती को चाकु मारा है नीट यूजी था सिकर की बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे हैं एक परिक्षार्थी ने दूसरे परिक्षार्थी को चाकू मार दी है नीत यूची परिक्षा केंद्र के बाहर ये पूरा जो वारदात है उससे अन्जाम दिया गया है पेट में चाकू लगने से यश कुमार नाम का जो जात्र है वो अब बिल्कुल घायल हो गया है और हमला करने वाले परिक्षार्थी का नाम नवीन बताया जा रहा है तो सीकर से बड़ी खबर है जैसा कि हम सब जानते हैं सीकर में नीट परिक्षा चल रही है और नीट परिक्षा के दौरान एक चात्र ने दूसरे चात्र पर चाकू चला दी है और पेट में चाकू लगने से यश कुमार जो की चात्र है जिस पर चाकू लगा है वो बिल्कुल घायल हो गया है जगदेव सिंग हमारे संबादाता फोन लाइन पर हमाई साथ जुड़े हैं जिन से हम बात करेंगे जगदेव ये पूरा मामला क्या है इसके बारे मिज़रा हमारे दर्शकों को बताईए और कब चाकू कैसे वहां पर पहुंच गया एकवा हमारे मिज़रा डैंडारा फिर्शकों कर्दाया हृँabile तो अपशना पर इधायतास गर्षाप जो है आपकर अप्रीधृ कि वह से हमारे करने के दोरां जो है यह के पेट में चाकु लगा है तो उसको उचार के लिए दाताराम गज्दे शी कर दिया गया है और जो हाँ बट एक बात बताई जगदेव जी ये चाकु वहां तक पहुंचा कैसे क्या वाँ पुलिस प्रशासन उतनी सतर्क नहीं थी कि चाकु एक चात्र के हाथ में चात्र है केटमी है जहां पे नीट की प्रिच्छा थी वह बिलकुल सुन्सान जगए बाते है चाकु मिलने जैसी कोई संभावना भी नहीं है तो जिसने आरोपी जो लेके गया है चाकु वह पहले से लेके गया है पहले से ही इसकी घानिंग थी और सामने आ रहा है कि यह परानी र कर रहा है और वहीं एक बात और बताना तौँगा कि जित आरोपी जगदेव आपकी आवास थोड़ी सी कट रही है फिलाल हम बढ़ेंगे अंगली खबर की और बहुत-बहुत धन्यवाद आपने महतपून जानकारी दी है फिलाल बढ़ते हैं अंगली खबर की और नीट की परिक्षारती थे उनको हिंदी मीडियम का जो परचा है वो थमा दिया गया गया परिक्षा छोड़कर कैंपस में वे द्यारती वे परिजनों ने हंगामा किया है जिसकी जलक हम आपको दिखा रहे हैं तो बहुत-बड़ा ये एक फिर बदल हो गया है एक इसे आप कह सकते ह हैं कि एक बहुत बड़ी चूक हो गई है कि जितने भी वहाँ पर हिंदी मीडियम के स्टूडन्स थे उन्हें अंग्रेजी मीडियम के जो क्वेस्टन पेपर हैं वो दे दिया गया और जितने भी वहाँ पर अंग्रेजी मीडियम के स्टूडन्स थे उन्हें हिंदी मीडिय सिंग जुड़ चुका हैं इसी बामले पर बात करने के लिए बजरंग ये कैसे इतना बड़ा जो एक मिस कम्यूनिकेशन है ये कैसे हो गया मैं आपको बता हूँ कि आज नीट के एक्जाम थी और स्वाय मादबर दिला मुख्षाले के आधर श्विता मंदर के अंदर भी एक परिक्षा सेंटर बनाया गया था जान नीट का एक्जाम जैसे ही स्परू हुई तो पांस कमरों के अंदर जो परिक्षा ठीक बेठे थे उन अंगामा किया तो और बच्चे परिक्षा केंदरों से बाहर निकल गए और पेपर लेकर बच्चे बाहर निकल गए कई लोगों ने पने पेपर और अर्म थी भी फाड़ दी तूस दूसना पर पुलिस हैं मौके पर पहुंची और बच्चों को कंट्रॉल करने की कोसिस की बच्चों के परिजन भी मौके पर पहुंच गए परिजन लोन भी इस बास को लेकर के नाराज की जिसाई परिजनों का साथ कि बारा महीने तक महीनत करता है उसके बाहुद अगर इसके दूआरा जी तरह की गल्सी की जाती तो उसका खामयाजा बच्चों को भूगतना बाकी परिजल Informationen के अरहां परीजन दिना है पूल है फरिजन थो स्बास करें पर इंखानी जाया पर पर इंसे समझार जिसारी है लेकिन इन ते कुछ परिच़ारती देने तेने को तयार है लेकिन कुछ परिच़ारती है वह परिच़ा तेने के लिए तयार नीए रहे हैं जै तो पर्श और परिफइंटी के दिल्वाने के लिए कि लगातार समझाइब की जा जारी है। मुझत गिर के निक्रानिवी जाते हैं, उनको एक्जामताइग की दिलाई जा सकते। जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका बजरंग जी आपने महत्पूर्ण जानकारी साजा की है हमारे दर्शकों के समक्ष फिलाल हम बढ़ेंगे अंगली खबर की ओर देश में सबसे बड़ी मेडिकल प्रवेश परीक्षा यानी नीट यूजी दोजार चौबिस आज दोपेर दो बज़े से शाम साड़े पांच बज़े तक पैन पेपर मोड में आयुजित की गई है एन आम आपको बता दें कि एंट यूजी की और से पहले ही प्रवेश पत्र और दिशान रुदेश जारी कर दिये गए थे खास बात यह है कि नीट यूजी की परिक्षा देश भर में 557 शहरों में हो रही है और विदेश के 14 शहरों में आयुजित की जा रही है इस बार नीट यूजी की परिक्षा के लिए अब उत तक के सारे रिकॉर्ड्स टूट गये है इस साल प्रवेश परिक्षा के लिए 24 लाख से ज्यादा विध्यार्थियों ने रेजिस्ट्रेशन अपना करवाया है वही राजस्तान की अगर आपको बात बताएं तो राजस्तान में 24 शहरों के अलग-अलग सेंटर्स पर परिक्षा हुई है राज में कुल 1,97,000 विध्यार्थी मेडिकल की परिक्षा में हिस्सा लिए है अब बेरती अंदर आ रहा है उसके जो दस्तावेज लो उससा संतुष्ट्र वेला है अपको उभीद है लगातार बिलवड़ा में जिस तरह से और राजस्तान में परिक्षा में जिस तरह से एक तरह से सवालय निसांग खड़े हो रहे थे उस दोर में जिस तरह से आप जाँच पड़ताल एक एक बच्चे की जो दस्तावेज उनकी जाँच की जा रही है साथ साथ में इस बार जो एक बड़ा नवाचार किया गया है वो नवाचार है केमरे की नजर में फूरी परिक्षा की पक्रिया वह निप्टए जाएगी अब बीचे में कुछ परिक्षा थे कहां सा है बेटाब क्या उमीद है इस परिक्षा को लेकर जिस तरह से तयार है क्या लग रहा आपको हो जाएगा पहले भी कभी दिया है पहली बार दे दूसरी बार दिया है कांप तयारी काहां कर रहे थे प्रिक्षा कर रहे हैं अभी हम इसमें कुछ जो अपसर यहां पर लगे हैं उनसे पू प्रवेस बत्र होना चीए बाकी और कुछ नहीं है और अंदर हम जो बैटल डिटेक्टर है उसके दवारा बिच्कों की जाज की जारी है साथ ही बाइयो मेट्रिक दौरा हम बाइयो मेट्रिक करके उनको कम रेक अंदर पर एक चीज तो होगे दूसरी चीज जिस तरह से आपक परिक्षा जब तक परिक्षा खतब नहीं हो जाएक जब तक उसकी रिकोर्डिंग होगी और कुछ कमरों की लाइव होता है इतने बच्चे आपके 408 बच्चे अपने बागे का अजमार है इस परिक्षा में किसी ना किसी तरह से सरकारी संदेश देना चाहती है कि ये परिक परिक्षा की प्रक्रिया है वह सीची टीवी केमरे की नेजर में हो रही है साथ ही जो भी अब्डेटी अंदर गुसरा है उसके दस्तावेजु की पूरी जांच की जा रही है किसी तरह की होता ही नहीं रहे इसको लेकर भी पूरी तेयारी की गए और देशबर में बनाये गए परिक्षा के इंदरों पर नीट की परिक्षा का आयोजन किया गया है देशबर के करीब 25 लाग परिक्षार्थी नीट की परिक्षा में शामिल हुए है आपको बता दे कि नीट इत परिक्षा के लिए राजिस्थान में भी परिक्षा के इंद बनाएगा है पूरी प्रोफेशनल टीम इस काम में लगे हुए है जैमर्स लगे हुए है रूम्स में कोई मोबाइल अलाउड नी है कोई पैन पैन सिल अलाउड नी है और किसी तरही कोई चीज अलाउड नी है पूरी तरह से सुरक्षय वस्ता है ये ग्यारा से डेड़ बजे तक बच्चों का एंट्री होगा डेड़ के बाद किसी को अलाउड नी करेंगे दो बजे से पेपर शुरू होगा पांच बीस तक पेपर से लेगा बॉली थाना चेतर में एक्सप्रेस वेपर बनाएं बनास पुलिया और महीं सवाए माधुपूर के बॉली थाना चेतर के एक्सप्रेस वेपर बनास पुलिया के पास जबरदस्त सड़क हादसा हुआ है अग्यात वाहन की टकर से कारसवार 6 लोगों की मौत हो गई है और इस हादसे में परिवार के दो बालक भी घायल हुए है सुचना के बाद बॉली थाना पुलिस घटना स्थल पर पहुँची और सभी घायलों को बॉली CHC पहुँचा दिया गया है आपको बता देंगी परिवार सीकर से रंथंबोर स्थित त्रिनेत्र गनेश के दर्शन के ले जा रहा था कैमरेट मंतरी बाबुलाल खराडी को धम की देने वाले युवक को कोटड़ा पुलिस ने गिरफतार कर दिया है इस बारे में जानकारी देतेवबे पुलिस ने बताया है कि आरोपी जितेंद्र कुमार अहारी उदाइपूर के बंजरिया थाना खेडवारा का रहने वाना है जिसकी उम्र करीब 21 साल बताय जा रही है आरोपी से पूछताच के दौरान उसने बताया है कि चुनाव के दौरान जितेंदर अपने मुबाइल में अन्न के नाम से इंस्टेग्राम की आईडी बना कर राजनितिक विचारधारा से प्रभावित होकर उसने वो कॉमेंट किया था जिसमें उसने धमकी दी थी बता दे कि आरोपी जुतेंदर कुमार खेडवाडा महाविद्याले के प्रथम वर्ष विज्ञान का एक छात्र है और वहीं अगर आपको चुरू की बात बताएं तो चुरू के तारा नगर में कल से लापता छे वर्ष ये बच्ची सांतियू रोड के पास जोहड के खेत में चरवाहे के चरवाहे को बेसुद अवस्था में मिली है चरवाहे की सुचना पर ASI सुमेर मीना और HC महेश मीना ने बच्ची इकरा को तारा नगर सरकारी अस्पताल में भरती करवा दिया है बच्ची के मिलने की सुचना मिलते ही अस्पताल में लोगों की भीड जमा हो गई लोग की भीड को देखते वे एस्पताल में बड़ी संख्या में पुलिस जबान को तैनात कर दिया गया है और बच्ची का इलाज कर रहे शुशू रोग विशेशक की डॉक्टर मोतिलाल सोनी ने 24 घंटे मेडिकल देखरेक में रहने की उन्हें सला दी है बच्ची की गायब होने के बाद डियेसपी मनीक्षा सिंग ने स्कूल का भी निरिक्षन किया था वहीं डियेसपी मनीक्षा सिंग ने बताया है कि पुलिस की टीम जाच में जुटी हुई है और जल्दी खुलासा कर देगी और वहीं सीकर में भादवासी गाउ में बिजली के पोल पर कार कर रहे हैं समय करिंट लगने से टेका कर्मी की मौत का मामला सामने आया है जिसमें परिजनों का धरना प्रदर्शन जारी है मुझे तक राजपार जाखड के परिवार वाले शहर के पिपराली सरकल के पास बिजली विभाग के पावर ग्रेट के बाहर शब रखकर पदर्शन के उन्होंने किया है और मांग पूरी ना होने तक धरना जारी रखने को भी की भी एचेतावनी दी है वहीं बीजेपी नेता कानाराम जाट जानकारी देते हुए उन्होंने बताया है कि बिजली विभाग के करमचारियों की लापरवाही के कारण ठीका कर्मी राजपाल की मौत हुई है राजपाल की मौत के बाद भी अभी तक बिजली विभाग के अधिकारी और जिला प्रशासन के अधिकारी धरने पर बैठे लोगों से बाचीत करने नहीं पहुँचे हैं हम आपको बता दें जब तक पीडित परिवार की मांगे पूरी नहीं होती तब तक लगतार धरना प्रदर्शन जारी रहेगा ऐसा ग्रामीनों का परिजनों का कहना है मामने में दोशी करमचानियों पर हत्या का मुकदमा दर्श किया जाए ये भी उनकी एक मांग है पीडित परिवार को पचास लाख रुपए का मुआफ़ा एक व्यक्ति को समविदा पर नौकरी और पीडित परिवार को पेंशन की सुविदा दी जाए प्रताबगर में पुरिस ने तीन राजियों के वॉन्टिट पच्छी सजार के कुख्यात इनामी बदमाश रफीक पठान को गिरफतार कर लिया है मद्व प्रदेश पुरिस ने भी बदमाश रफीक पठान पर ग्यारह हजार रुपे का इनाम घोशित कर रखा था इस बदमाश पर पंदरा से ज्यादा संगीन आपराधिक मामले विभिन राजियों में दर्श किये गए हैं वहीं इस बारे में जानकारी देते हुए है इस पी लक्षमन दास ने बताया है कि अरनोधा थाना चेतर के रहने वाले रफीक पठान मादक पठार तसकरी राजकार में बाधा पशू कुरूरता धिनियम जानलेवा हमला सहित कई संगीन मामलों में वंचित चल रहे थे पुलिस टीम को सूचना मिली थी हुख्याद बदमाश अपने गाउं में चिपा हुआ था इस पर टीम ने कारवाई करते हुए बदमाश रफीक पठान को गरफतार कर लिया है और फिलहालब इसके अनसाथियों के विशे में भी बदमाश से पूछता जा रही है और जालावार के ग्रामीन छेत्रों में गर्मी बढ़ने के साथ ही पेजल की समस्या भी देखने को मिल रही है जिला मुख्याले से मातर दस किलो मिटर दूर मोती पुरा और समराई गाउं में लोगों के हाल बेहाल है लोगों को पीने के पानी नहीं मिल रहा है, वही हमारे संबादाता रियाज खान ने लोगों से बाचीत की है, आपको दिखाते हैं. सबाए माधुपूर में आज लगातार दूसरे दिन भी अतिक्रमन पर नजर परे नगर, माफ की जगा नगर परिशत का पीला पंजा जम कर चला. सबाए माधुपूर विधायक और क्रिशी मंतरी डॉक्टर की डोडी लाल बीना की मौजूदगी में नगर परिशत का अतिक्रमन हटाओ, दस्ता जो है दलबल के साथ आज एक बार फिर जिला मुख्याले के बजरिया शेत्र के बाजार में निकला और मंतरी की मौजूदग इलाल मीना ने बताया है कि जिला मुख्याले पर जगा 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 लोगों ने अतिक्रमन कर रखा था जिसके चलते बाजार में पैदल चलना मुश्किल हो गया है आम जन ने जो सकायद की थी इदरो जो इतना अतिक्रमन हो गया कि बज़ार में चल पाना पर जोसकर घाल ते तो अधिकारियों ने ते किया आम जन को आवा को मनों को असुद्दा नी रोगा और जो भी अवेद कर स्टिक्शन हो गया है नगर परिशन से ने इन सब के खिलाब नगर पार जगा जगा है और खबर जुंजुनों के खेतरी के कालोटा स्थित रोड रेडिमिट कपड़े की दुकान से है जहां शनिमार शाम एक व्यापारी का शव संदिग्ध परिस्थितियों में मिला मृतक व्यापारी के परिजन और ग्रामीनों ने हत्या की आशंका जटाते हुए धानी के सामने बैठ कर अपना धरना प्रजर्शन करते रहे और परिजनों ने आरोपियों को गिरफतार करने की मांग को लेकर शव लेने से इंकार तक कर दिया जिसके बाद आपको बता दें बबाई थाने दिकारी ने परिजनों के साथ समझाईश की है और रिपोर्ट दर्श कर लिया है और वहीं आपको बताना चाहेंगे कि दिल्ली में राजस्तान की डेपिटी सीम दिया कुमारी ने पार्टी पृत्याशी के समर्थन में चुना प्रचार किया है दिया कुमारी ने पूरवी दिल्ली लोगसभा सीथ से पार्टी पृत्याशी के समर्थन में चुना प्रचार किया है साथ ही नारी सर्शक्तिकरन सम्माद कारेक्टर में भी शिर्कत करेंगी बोन आपको बताते चलें कि राजस्तान के अजमेर, चुरू, जुन्जुनू, सहित, राजस्तान के कई शहरों में तेजगर्मी पढ़ना शुरू हो चुकी मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में दो से तीन डिग्री तापमान और बढ़ेगा देखें आलो गौण की ये रेपोर्ट महीने की शुरुवात में चलचलाती धूप ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं अजमेर सहित, राजस्तान के कई शहरों में सुबह साथ बजे से ही तेज गर्मी का एहसास होना शुरू हो जाता है और ये गर्मी एक बजे से लेकर तीन बजे तक अपने पीक पर रहती है यही वज़े है कि गर्मी से बचने के लिए लोग गर्ने का रस, दूद से बनी लसी और प्याओ का पानी पी रहे हैं गर्ने के रस को राजस्तान के लोग धर्ती का अमर्त बता रहे हैं तो गर्मी तो बहुत जादा है और गर्मी के अंदर अगर आपको शर्बत पीना होता है और आपको सबसे बेस्ट है गणने का जूस और इसके अंदर क्या हांफुल पैसे साइस भी नहीं होता है है हैँ एज़ों को आजकल सब चीज़े दिखाई जाती को को कला प्यों पैपस यह दर्ती का अम्रेत है तो जूस गन्य का आई है। गन्य के रस में कैल्शियम, मैगनीशियम और आईरन भरपूर होता है। पत्री की इलाज के लिए काफी फायदे मन भी होता है। इसके लिए आपको रोजाना एक लास जूस में गन्ने का सिर्का मिला कर पीना चाहिए। ध्यान देने वाली बात ये है कि डाइबटीज के मरीजों को इससे परेज करनी चाहिए। गन्ने के रस में सोडियम, पोटैसियम, मैगनीशियम और आइरन होता है। चिलचलाती धूप में डिहाइडरेट होने से रोखती है और आपको तरोधाजा रखती है। यूरीन की समस्या से भी निजाद दिलाता है। करने का रस कब्स में भी फाइदेमंध है। लीवर को सुष्थ रखता है। इस तन कैंसर से भी लड़ता है। और पाचन को ठीक रखता है। लोगों को कहना है कि आने वाले दिनों में गर्मी और विक्राल रूप ले सकती है। गौर तलब है कि मौजूदा समय में उमस्याद देखने को मिल रही है। अच्छा है ठीक है। गर्मी तो है लेकिन पसीना नहीं आ रहा है। भी तो ठीक है। गर्ने करह स्पीकर आत पार है। अजमेर, चूरू, जुन-जुनू, स्री गंगानगर समेत, राजस्तान के कई ऐसे सहर हैं जहां पर गर्म हवाएं और तेज दूप निकलना सुरू हो चुका है। ऐसे में जो राजस्तान के लोग हैं बचने के लिए अपने अस्तर पर प्रयास कर रहे हैं। आने वाले दिनों में मौसम विभा का कहना है कि दो से तीन डिग्री तापमान बढ़ सकता है। एन्डी टीवी के लिए आलोग गोंड। वही खबर जैसलमेर के रामगर से है जहां एक B.S.F. जवान ने आत्मत्या कर ली है। अपने सही सुना ये घटना सीमा चौकी बबलियान की है। और अभी तक के जानकारी के अनुसार मृतक जवान जनरेटर आप्टेटर के पद पर तैनात थे। जनरेटर रूम के पीछे पेड़ पर फासी लगा कर उन्होंने आत्मत्या की है। तनोट पुलिस ने शव को रामगर स्पताल भी पहुचा दिया है। आत्मत्या के कारूनों का खुलासा अभी तक नहीं किया जा सका है और पुलिस पूरी तरह से जाच में जुटी है। सालों से एक केलो पोश कच्चे घर में चल रहा है। एक कमरे के घर के आगे टाट बांध कर दूसरा कमरा बनायकर स्कूल चलाय जा रहा है। मिटी के बने केलू भी दो महने से हटा दिये गए हैं। भीशन गर्मी में फटी पुरानी टाट लगाकर गर्मी से बचकर अंशायद जो है वो कह रहे है कि 15 दिनों में काम पूरा हो जाएगा। उन्होंने काली के लूतार इसके बद हम ये तिरपाल विपार करके हाँ आचे गूर गया है। तिरपाल भख के फिरम हो गया है। पड़ा थे हैं। अभी ज़्यादा तकलिक होती है हम निंग के निशी ते नियाता है। कुआ या कोई मकान जैसा कोई मामला नजन नहीं आया है। जिसके बाद ग्रामीनों ने खुदाई जो है मापर बंद कर दिये। हर कोई उचसुक था कि जमीन में ऐसा क्या दबा हुआ है। आखिर क्या निकलेगा। खुदाई के दोरान जमीन में दबी एक मिट्टी की बनी छोटी देव पृत्मा जरूर निकली है जो भगवान बुद्धो और माताजी जैसी दिखाई देती है। मौके पर ग्रामीनों ने जहां वर्षों पहले आबाद बस्ती होने की संभावना जटाई थी तो अनलोगों ने पानी का कुवा या फिर कोई मंदिर अत्वा मकान होने का उसके बारे में उन्होंने बताया था। लेकिन जैसी भी मशीन से खुदाई के बार सिर्फ बड़े ये चोर गैंग का खुलासा कर दिया है गैंग का संबंद पड़ोसी राज एमपी से भी है सीगर पुलिस ने विवेक कॉली में पिछले महीने लाखों की चोरी का खुलासा किया था पुलिस ने तीन आरोपियों को गरफतार भी कर दिया था आरोपियों का संबंद एमपी के मुरैना जिले से हैं पूछताच में सामने आया है कि चोरी करने वाले गिरोगे लोग देर रात सोने मकान की वारदात के लिए निशान उने बनाते थे और गैंग को तीनों सदस्यों क्यांकि तीनों सदस्यों सदस जो हैं वो पिछले महीने खाटुश आम जी दर्शन करने के लिए आये थे इस वरान दर्शन से वापस जाते समय शहर के नवलगर रोड पर चोरी का वारदात को अंजाम दिया था मामने की गंभीरता को देखते वे उद्योग नगर थाना पुलिस ने करी 500 CCTV फिटेजिस को खंगाला और आरोपियों की तलाश में जुड़ गए